Subscribe to Digi Baatein channel and press the bell icon for latest videos and all the updates.
Hi hello नमस्कार, you are watching Digi Baatein with me Abhishek. Let's get started. आज मैं लेके आया हूं आप लोगों के लिए review टॉक्स, और आज के review टॉक्स में आपके लिए लेके आया हूं इस गाड़ी का। तो सबसे पहले देख लेते हैं ये कौन सी गाड़ी है। चलिए पहले इसका exterior देखते हैं, उसके बाद मैं आप लोगों को दिखाऊंगा इसका interior और बताऊंगा इसके फीचर्स के बारे में।
ये है Hyundai i twenty Active mini S U V two thousand eighteen model. Company ने इसमें बहुत सारे नए फीचर्स ऐड किए हैं और बहुत कुछ इसमें नया आपको देखने को मिलने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं और बताता हूँ सबसे पहले इस गाड़ी के डायमेंशन के बारे में। तो इस गाड़ी के डायमेंशन में जो आपको इसकी लेंथ मिलने वाली है वो होगी thirty nine ninety five millimetre की, जो विड्थ मिलने वाली है वो होगी सेवनटीन सिक्सटी मिलीमीटर की, और जो आपको इसकी हाइट मिलने वाली है वो है फिफ्टीन फिफ्टी फाइव मिलीमीटर की विथ रूफ रेल्स के साथ में। साथ ही इसकी अगर हेडलाइट्स के बारे में अगर आपको बता दूं दोस्तों, तो इसमें आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स मिलने वाले हैं D R L L E D के साथ में। साथ ही इसमें पोजिशनिंग और कॉर्नरिंग लैम्प भी लगा हुआ है जो टर्निंग के टाइम पे एक्स्ट्रा काम करता है। साथ ही इसमें आपको फॉग लैम्प्स भी मिल जाएंगे। साइड से अगर इसकी बात करें दोस्तों, तो जो इसका साइड का लुक है वो काफ़ी अपीलिंग है और थोड़ा स्पोर्टी लुक भी देता है। अब अगर इसके व्हील्स के बारे में मैं आप लोगों को बताऊं दोस्तों, तो इसमें जो ये मॉडल है गाड़ी का उसमें आपको सिक्सटीन इंच के डायमंड कट अलॉय व्हील्स मिल जाएंगे। रिवर्स के बारे में अगर हम बात करें दोस्तों, तो जो बैक साइड है इसका गाड़ी का उसमें आपको three step lights, tail lights मिल जाएगी। इसमें रिवर्स पार्किंग कैमरा और सेंसर्स के साथ में भी आपको ये मिल जाएगी। साथ ही कंपनी ने इसमें एक नया लॉन्च किया हुआ है बोल्ड ब्लैक कलर का गार्निश, जो कि काफ़ी अच्छा लगता है। पुरानी मॉडल में ये नहीं था। इस गाड़ी में जो आपको व्हील बेस मिलेगा वो होगा two thousand five hundred seventy M M का, और जो फ्यूल टैंक की कैपेसिटी मिलेगी वो होगी पैंतालीस लीटर्स की। साथ ही गाड़ी में आपको पूरी फुल बॉडी क्लैडिंग आपको मिल जाने वाली है, जो कि आपको रास्ते के कंकड़ पत्थरों से बचाएगी। जो इसका फ्यूल कैप मिलता है वो भी देखने में बड़ा ही अट्रैक्टिव लगता है और बहुत ही स्पोर्टी लुक फील कराता है। इसमें जो हैंडल बार आपको मिलेगा दोस्तों वो होगा बॉडी कलर का, पर अगर आप टॉप मॉडल में जाते हैं तो उसमें आपको क्रोम फिनिश हैंडल बार भी मिल जाएगा। अब अगर हम बात करें इसमें जो ऊपर लगा हुआ है शार्क फिन एंटेना, तो उसके बारे में बता देता हूँ आप लोगों को दोस्तों। तो इसमें पहले ये गाड़ी में नहीं आया करता था, अब ये इसमें शार्क फिन एंटेना भी कंपनी ने इंट्रोड्यूस कर दिया है। साथ ही आपको इसमें ऊपर की तरफ एक स्पॉइलर भी लगा हुआ मिल जाएगा, जो कि गाड़ी के लुक को और बढ़ा देता है। साथ ही इसमें आपको बैक साइड में डिफॉगर भी मिल जाएगा जो रियर ग्लास है उसके लिए। इसमें एक welcome feature भी कंपनी ने दिया हुआ है। जैसे ही आप अपने की से इसे ऑन करते हैं, डोर को अनलॉक करते हैं, वैसे ही आपका जो रियर व्यू मिरर है जिसे ओ आर वी एम कहते हैं वो ओपन हो जाएगा, और जैसे ही लॉक करेंगे वैसे ही वो बंद हो जाएगा। तो इसका इंजन जो पेट्रोल में आपको मिलेगा वो होगा वन पॉइंट टू लीटर का इंजन, जिसमें कि आपको मैक्सिमम पावर मिलने वाली है वो मिलेगी तिरासी पी एस की six thousand R P M पे, और जो टॉर्क मिलेगा वो मिलेगा ग्यारह पॉइंट सात न्यूटन मीटर का चार हज़ार आर पी एम पे। जो इसका एवरेज निकल के सामने आएगा दोस्तों पेट्रोल में वो होगा बीस किलोमीटर पर लीटर का। इसमें आपको एक पॉइंट चार लीटर का डीजल इंजन भी मिल जाएगा दोस्तों, जिसमें आपको जो मैक्सिमम टॉर्क मिलने वाला है वो होगा बाईस पॉइंट चार न्यूटन मीटर का, जो कि होगा पंद्रह सौ से सत्ताईस सौ पचास आर पी एम के बीच में। और जो मैक्सिमम पावर आपको मिलेगी वो होगी नब्बे पी एस की, जो कि मिलेगी आपको चार हज़ार आर पी एम पे। पेट्रोल इंजन में five speed manual gear box लगा हुआ है और डीजल इंजन में six speed manual gear box लगा हुआ है। अगर डीजल में इसके एवरेज की बात करें तो इसमें चौबीस पॉइंट पाँच लीटर्स पर किलोमीटर का एवरेज है, जो कि कंपनी क्लेम्ड है। इंटीरियर्स की बात करें दोस्तों तो interior काफ़ी स्पेसी है। इसमें इसमें बहुत सारा स्पेस दिया हुआ है, क्योंकि ये एक मिनी एस यू वी सेगमेंट की गाड़ी है तो इसमें आपको स्पेस की कमी नहीं होने वाली है। मेरी height five feet nine inches की है तो मुझे स्पेस में कोई भी कमी महसूस नहीं हुई। अच्छा खासा लेग रूम और अच्छा खासा हेड रूम मुझे मिल गया था। इसमें पीछे की तरफ भी आपको ए सी वेंट्स मिल जाएंगे, जो गाड़ी में एयर फ्लो को इवनली डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं। बूट की बात करें तो इसमें आपको बूट मिलने वाला है तीन सौ लीटर का, जो कि काफ़ी बड़ा है। इसी में आपको स्पेयर टायर रखने की भी जगह मिल जाएगी, साथ ही आप इसमें अपना टूल्स भी रख सकते हैं। और इसे इल्यूमिनेट करने के लिए एक लाइट भी इसमें लगी हुई है। तो ये था दोस्तों इसके exterior और interior के बारे में कुछ ओवरव्यू। चलिए अब जान लेते हैं इसके जो फीचर्स हैं उसके बारे में।
देखा आपने इसका exterior, चलिए अब इसके interior के बारे में बात करते हैं। और interior के बारे में बात करने के लिए मेरे साथ आज हैं मिस्टर अनूप श्रीवास्तव।
अनूप श्रीवास्तव। मैं बेसिकली आपको गाड़ी के बारे में बताना चाहूँगा। गाड़ी में बेसिक आपको जो फीचर होते हैं, A C, heater, power steering, all door power window, centre locking, remote locking, music system. इसमें लगा हुआ है सेवन इंच का म्यूजिक सिस्टम, टच स्क्रीन में ऑडियो, वीडियो, नेविगेशन इसमें आपको मिल जाता है। अभी एक नया एडवांस फीचर्स में ऐड किया है कंपनी ने, ऑटो लिंक। ऑटो लिंक के थ्रू गाड़ी के डिटेल्स की हेल्थ के बारे में आप जानकारी पूरी ले सकते हैं अपने फ़ोन पे ही। और साथ में एक और फंक्शन इसमें ऐड किया, आई ब्लू फंक्शन। आई ब्लू से होता क्या है कि अपने फ़ोन को गाड़ी से कनेक्ट करके एज अ रिमोट आप गाड़ी को यूज़ कर सकते हो और फ़ोन को यूज़ कर सकते हैं गाड़ी के लिए। पीछे वाली सीट पे कोई बैठा है, उसको म्यूजिक चेंज करना है, एफ एम चेंज करना है, तो वो नॉर्मली आराम से बैठे बैठे कर सकता है बिना किसी चीज़ को टच किए अपने फ़ोन से ही।
दोस्तों सबसे पहले शुरू करते हैं इसके कंसोल पैनल से। तो आप देख सकते हैं ये इसका स्पीडोमीटर, जिसमें बीच में आपको एम I D लगा हुआ मिलेगा। इसके अंदर आपको सारे फीचर्स मिल जाएंगे, साथ ही आपको एक इसमें ट्रिप मीटर भी मिलेगा और भी जितने भी फंक्शंस होते हैं, फीचर्स होते हैं, सारे कुछ इसके अंदर अवेलेबल हैं। हाँ, मिस्टर अनूप जी बता रहे थे कि कुछ इसमें एक्स्ट्रा फीचर्स ऐड किए गए हैं, उसके बारे में जानकारी आपको अनूप जी भी देंगे।
ये आपका सर म्यूजिक सिस्टम रहा जो सेवन इंच का टच स्क्रीन बताया आपने, ऑडियो, वीडियो और नेविगेशन भी चलता है ऑन सैटेलाइट के थ्रू। कोई आपको अपडेशन नहीं कराना है, बस आप गाड़ी में लोकेशन डालिए और स्टार्ट कर दीजिए, गाड़ी चलना स्टार्ट हो जाएगी। और यू एस बी के थ्रू आप इसमें मूवी वगैरह भी देख सकते हैं और साथ में आई ब्लू फंक्शन भी इसमें डाला गया है। ऑटो लिंक का फंक्शन भी आपको मिल जाता है, जो कि एडवांस आपकी B M W, Mercedes, Audi जैसी गाड़ियों में दिया जाता है, ये Hyundai ने आपको दिया हुआ है। और बात करें तो एडिशनल फीचर एक और आया हुआ है आपको मोबाइल ऑटो चार्जर, कि ऑटोमेटिक आप खाली फोन को यू एस बी लगाएं और फोन को डायरेक्टली चार्ज कर सकते हैं आप। यू एस बी पोर्ट भी दिया हुआ है, ऑक्सी भी दिया हुआ है, अलग से पावर आउटलेट भी आपको मिल जाता है यहीं पे। ये एडवांस फीचर Hyundai ने अभी इस गाड़ी में अपडेट किया हुआ है।
तो चलिए दोस्तों, इसकी अब मैं आपको की दिखा देता हूँ। ये रही इसकी स्मार्ट की दोस्तों। ये देखिए, इसमें लॉक अनलॉक का फीचर दिया हुआ है और होल्ड, यानी कि ये होल्ड क्या है, बूट ओपन करने का ये भी एक फीचर दिया हुआ है।
बूट बूट ओपन करने के लिए
दोस्तों बता दूं आपको सबसे पहले कि ये सेकंड टॉप मॉडल है, तो इसमें आपको पुश स्टार्ट सिस्टम नहीं मिलेगा। जो टॉप मॉडल है उसमें ही आपको पुश स्टार्ट सिस्टम मिलने वाला है। साथ में जो ये मॉडल है इसके अंदर आपको दो एयर बैग्स मिलेंगे और टॉप मॉडल में छह एयर बैग्स आपको मिलने वाले हैं। पर इसमें आपको बैक साइड में भी रेयर एसी वेंट्स मिल जाएंगे, जो टॉप मॉडल है और इसमें दोनों में सेम ही होगा। साथ ही इसमें आपको स्टीयरिंग के अंदर भी सारे कंट्रोल्स आपको मिलेंगे, वॉल्यूम का है और आप फोन उठा सकते हैं, कट कर सकते हैं और साथ में आप यहाँ से एम I D को भी कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ देखिए दोस्तों, ये एयरबैग लिखा हुआ है, तो एक एयरबैग आपका यहाँ लगा हुआ है और एक एक एयरबैग आपका को पैसेंजर साइड में उस तरफ लगा हुआ है। तो इसमें दो एयरबैग्स लगे हुए हैं दोस्तों। एक और जो फीचर है वो है ये कूलिंग ग्लव बॉक्स, जो आपको सेकंड टॉप मॉडल में भी मिल जाता है, जो अमूमन और गाड़ियों में नहीं मिलता है। ये रहा इसका कूलिंग ग्लव बॉक्स।
यहाँ से आप इसको ऑपरेट कर सकते हैं। अगर आप पानी रखते हैं गर्मी में जैसे, तो पानी को नॉर्मली ठंडा करके रखता है। ये एडिशनल फीचर है जो कि Hyundai ने दिया हुआ है। आपको इसमें ए बी एस सिस्टम भी मिल जाता है।
ए बी एस भी है, ई बी डी भी है
नहीं, ई बी डी नहीं, ओनली फॉर ए बी एस है। और साथ में और टॉप में दिया हुआ है ई बी डी मिल मिल जाएगा।
टॉप मॉडल में। टॉप मॉडल में ई बी डी भी आपको मिल जाएगा दोस्तों।
ये हैंड रेस्ट, साथ में स्टोरेज भी आपका,
ये रहा इसका स्टोरेज दोस्तों। देखिए इसमें स्टोरेज भी लगा हुआ है, ये काफी अच्छा स्टोरेज है, गहरा है स्टोरेज। और यहाँ पे आपको हैंडरेस्ट है, ये स्लाइडिंग वाला भी है।
साथ में हैंड रेस्ट है और स्लाइडिंग हैंड रेस्ट,
देखिए आप अपने हिसाब से इसे एडजस्ट भी कर सकते हैं, अच्छा खासा है ये। और यहाँ पे आपको बॉटल होल्डर भी मिल जाएगा, कप होल्डर भी है यहाँ पे, इधर भी है, दो कप होल्डर यहाँ पे लगे हुए हैं।
साथ में
आपको इधर भी मिल जाएगा जो कि ये आपके ये डोर में लगे हुए हैं। ये रहा जो आपको बाकी कंट्रोल्स डोर में मिलते हैं, बेसिक कंट्रोल्स, वो सारे यहाँ पे लगे हुए हैं। ये आपका O R V M control करने के लिए यहाँ पे लगा हुआ है, ऑटोमेटिक इसमें सारा सिस्टम लगा हुआ है।
ऑटोमेटिकली फोल्डेबल शीशे।
साथ में जो इसमें ए सी के वेंट्स मिलते हैं वो बॉडी कलर ए सी वेंट्स मिलने वाले हैं, यहाँ भी लगा हुआ है और इधर भी लगा हुआ है। तो इसके लिए आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए कि आपको बाद में कह के करवाना पड़ेगा, क्योंकि इसमें पहले से ही कंपनी ने दे रखा है। दोस्तों ये जैसा कि आप देखिए अनूप जी आपको स्टीयरिंग के बारे में बताने वाले हैं, बताइए अनूप जी।
स्टीयरिंग इसकी आपको सर टिल्ट है एंड टेलीस्कोपी भी है। अपने हाइट अकॉर्डिंग जैसा भी सेट करना चाहें इसको सेट करके लॉक कर सकते हैं आप यहाँ पे। और साथ में सीट को भी एडजस्ट कर सकते हैं अप डाउन, अपने हाइट अकॉर्डिंगली ऊपर नीचे करके सेटिंग कर सकते हैं इसकी। और साथ में
इसमें इसमें जो आपको ए सी मिल रहा है वो मैनुअल है, मैनुअल ए सी मिल रहा है, और टॉप मॉडल में ऑटोमेटिक मिल रहा है।
मैनुअल ऑटोमेटिक मिलेगा।
तो यही कुछ बेसिक फीचर्स जो डिफरेंस आएंगे।
स्मार्ट पैंडल भी आपको मिल जाता है।
स्मार्ट पैनल क्या होता है बताएंगे अनूप जी?
स्मार्ट पैंडल का यूज होता है अगर स्पीड में गाड़ी चल रही है, अचानक कोई सडनली फ्रंट पे आ जाता है, आपने ब्रेक लगाया और ब्रेक से पैर स्लिप करके एक्सीलेटर पे आ गया, तो उस टाइम पे एक्सीलेटर भी ब्रेक का ही काम करता है। ये स्मार्ट पैंडल है।
ये देखिए यहाँ पे ये लाइट लगी हुई है, ये लाइट आपको यहाँ भी मिलेगी और बैक साइड में भी मिलेगी। तो अगर पीछे कोई बैठा हुआ है और उसे लाइट की जरूरत है तो वो पीछे की लाइट ऑन कर सकता है, और आगे जरूरत है तो आगे की। तो इससे ये होगा कि आगे पीछे किसी को भी डिस्टर्बेंस नहीं होने वाला है लाइट से।
साथ में यहाँ पे दोस्तों अगर आप देखिए तो यहाँ पे एक गॉगल होल्डर लगा हुआ है जो कि जिसमें आप अपना गॉगल्स को रख सकते हैं। आप यहाँ पे इसमें स्पीकर्स की बात करें तो इसके अंदर जो स्पीकर्स आपको मिलने वाले हैं वो चार स्पीकर्स मिलेंगे, चार स्पीकर्स चार ट्विटर मिलेंगे।
चार स्पीकर चार ट्वीटर
तो ये सारे फीचर्स इसमें आपको मिल जाने वाले हैं। यही आपको टॉप मॉडल में भी मिलेगा कि उसमें भी अलग है?
जी, टॉप मॉडल में ये सेम।
टॉप मॉडल में भी यही मिलेगा। तो बहुत कम ही डिफरेंस होता है टॉप मॉडल और इस मॉडल में। ये देखिए दोस्तों, कंपनी ने एक स्वच्छ कैन चीज इसमें दे रखी है कि अगर आपके गाड़ी के अंदर कुछ भी गार्बेज होता है तो आप इसके अंदर स्टोर कर लीजिए और बाद में जहां भी आप गाड़ी रोके वहां पे इसको खाली कर सकते हैं। तो ये बहुत अच्छी चीज है, स्वच्छ भारत अभियान के लिए ये किया जा रहा है, प्रधानमंत्री का सपोर्ट कर रही है कंपनी। और दोस्तों अब मैं आप लोगों को बता देता हूं कि इस गाड़ी में आपको कौन कौन से वेरिएंट इंजन में मिलने वाले हैं और उसमें क्या प्राइस डिफरेंस आने वाली है।
बेसिकली इसमें तीन मॉडल्स चल रहे हैं, एरा आएगी और एस मॉडल आती है, एस एक्स मॉडल आती है। तीनों आपको पेट्रोल एंड पेट्रोल डीजल दोनों में अवेलेबल है, आप दोनों में ले सकते हैं। और डीजल की बेसिकली प्राइस क्या आती है, स्टार्टिंग इसकी दस लाख से, ऑन रोड की बात कर रहा हूँ मैं, और पेट्रोल की स्टार्टिंग साढ़े साढ़े आठ लाख से इसकी स्टार्टिंग है।
तो ये थी गाड़ी पूरी। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपके कोई सवाल या सुझाव है तो नीचे Comment में मुझे जरूर बताइएगा। और दोस्तों ये जिस शोरूम में आकर के मैं इस गाड़ी के बारे में वीडियो बना रहा हूँ इसके बारे में पूरा डिस्क्रिप्शन में मैं आपको दे दूंगा डिटेल्स, यहाँ का पूरा एड्रेस दे दूंगा और इनका मैं कॉन्टैक्ट नंबर भी दे दूंगा। तो इनकेस अगर आप यहाँ से गाड़ी लेना चाहेंगे तो आप इनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तब तक देखते रहिए दोस्तों मेरा चैनल और Subscribe करना मत भूलिएगा।